नमस्कार किसान साथियों मैं आपका दोस्त नरेंदर पोरवाल आपके अपने यूटूब चेनल देश की सान हमारे किसान में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ किसान साथियों प्याज से संबंदित रोपाई से लेकर अंत तक की सभी जानकारे चेनल पर डाल दी हैं पर आज का जो विशय हैं वह हैं कि निंदाई करने के बाद में या साथ दिन से लेके 90 दिन के बीच में प्याज की फसल में कौन-कौन से खाद उर्वरक हमें डालने चाहिए तो उसकी आज की वीडियो में पूरी बात करने वाले हैं जिसमें की बेसल डोज के अलावा भी प्याज की प्याज को पड़ती हैं तो प्याज की फसल में कौन से खाद उर्वरक डालने चाहिए जिससे की प्याज का कंद मोटा बने तना अच्छा मजबूत बने और हमारी क पर शेयर भी जरूर करें और चेनल पर ऐसी ही जान के रहें जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चेनल को लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी दबा दे जिससे हम जो भी वीडियो डालेंगे वह आप तक बिना देरी के जल् करना पड़ेगा आप मेंबर्शिप का बटन दबा कर परक जाकर देखें और आपके अनुसार आपको इसी भी मेंबर्शिप ले सकते हैं एक फार मेंबर्शिप के उप्सन में जाकर जरूर देखें तो आई एजैनकारी सुरू करते हैं तो किसान सात्यों प्याच की फसल में आपको खाद और उर्वरक डालने से पहले प्याच की फसल में निंदाई गुड़ाई करवाना होगा क्योंकि निंदाई गुड़ाई करवाने से मिट्टी में उलट पलट भी हो जाता है और हमारा खाद अच्छी तरह से मिलता है और खरपतवार की रासाइनी की विद्धी है उसमें आपको किस प्रकार से कुन सी दवाई कितनी मात्रा में लेकर इस्प्रे करकर खरपतवार नियंतन करना है वह जानकारी भी हमने डाल दी है तो आपकी प्याज की फसल एक महिने से पेले की है और खरपतवार आपके यहाँ पर तो आप दवाई का सहरा भी ले सकते हैं परन्तु आपकी फसल जैसे ही 40-50 दिन क्रोस करती है उसके बाद में आपको कोई भी खरपतवार ना सकता इस्प्रे नहीं करना है क्योंकि वह कंद बनने का समय श्टार्ट हो जाता है और वहाँ पर हमारी फसल को वह दवाई नुकसान पहुचा सकती है तो आपको खरपतवार नियंत्रित करने के लिए 50-60 दिन बाद में जो है निन्दाई गुड़ाई का ही सहरा लेना है क्योंकि किसान भयू के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हम खरपतवार नियंत्रित कर सकते हैं कितनों दिनों की फसल में कर सकते हैं तो उनको भी यही जवाब है कि आप एक महिने से पहले पहले की फसल में खरपतवार नियंत्रित के द्वारा कर सकते हो उसके बाद अगर खरपतवार होता है तो आप निंदाई गुड़ाई का ही सहरा ले सकते हो तो निंदाई गुड़ाई करवाने के बाद आपको कौन सा खाट डालना है उसकी अगर बात करें तो किसान सात्यों हमने जो रोपाई के समय खाद बताए थे उनमें आपने जो जो खाद आपका छूट गया है वह तो लेना ही आपको तो वह वीडियो भी आप जाकर देख सकते हो कि रोपाई के समय हमने कौन-कौन से खाद बताए थे तो वह खाद अगर आपने प्रोपर रूप से डाल दिये हैं तो अभी आपको जादा कोई खाद लेने के आवसकता नहीं है दो से तीन खादी आपको लेकर इस्तेमाल करना है वह दो से तीन खादी आपके यहां पर इतना सारा काम कर देंगे कि आपका प्याच का कंद बहुती तगड़ा और मोटा हो जाएगा तो आप वह वीडियो जाकर देखें जो बेसल डोज का हमने बताया था आपने कौन-कौन सा खाद ले लिया है अगर आपने जो बताया गए हमारे द्वारा बताया गए सभी खाद ले लिया है तो अभी आपको जो है जो 12-16 NPK होता है वह ले लेना है आपके हाँ पर NPK 12-16 नहीं मिल रहा है तो आप DAP प्लस पोटास भी ले सकते हो अब NPK की कितरी मातरा लेनी है अगर उसकी बात करें तो आपको 40-50 किलो प्रती भीगा के हिसाब से NPK की मातरा अभी लेनी है और DAP अगर आप ले रहे हो तो आप उसकी भी मातरा 30 किलो ले सकते हो और 20 किलो उसमें आपको पोटास मिला कर 50 किलो क्वांटिटी आपको प्रति भीगा के हिसाब से कर देनी है तो NP के ले लेना है, NP के नहीं मिल रहा है तो DAP प्लस पोटास ले लेना है उसके बाद में आपके यहाँ पर अगर कीडो की समझ्या है तो उसमें आप जो फिपरो नील 0.03 प्रतिसत या 0.06 प्रतिसत आता है उन दोनों में से कोई साभी ले सकते हो या किल्स्टल कमपनी का एक वल्टाक्स आता है जिसमें फिपरो नील प्रतिस थायो में थाक्स आता है वह ले सकते हो या फिर जो एक क्लोर पाइरिफोस नाम से एक दवाई आती है तीनों चीजों में से आपके आप जो अवेलेबल हो वह एक चीज आपको लेकर मिला नील है जो आप लाल लाल पाउडर देख रहे हो यह फिपरो नील है और जो एनपी के 12-16 में ने बताया वह पीली थेली में आप देख सकते हो तो यह दो चीजे हो गई अब यहाँ पर तीसरी चीज आपको कौन सी बिला नहीं अगर उसकी बात करूँ तो तीसरी चीज है माइको राजा बेजड खात होता हैं माइको राजा क्या काम करता हैं जड़ो का विकास करता है और जड़े जितनी प्याच की फसल में मजबूत होती हैं उतना ही जादा मोटा तना बनता हैं पोदा स्वस्त रेता हैं और उतना ही अच्छा कंध हमारा बनता हैं तो इसलिए आप जो काला पाउडर देख रहे हो यह माइको राजा बेजड खाद हैं जो की आपकी फसल में 40 दिन से लेकर 60 दिन की अवस्ता में आप कभी भी इसे डाल सकते हो तो यह जड़ो का विकास अच्छा करेगा जड़ो के विकास के कारण पोधा जो आप संपूर्ण खाद डाल रहे हो वह सभी खाद पोधे तक जाएंगे पोधे की जड़ो तक जाएंगे उसके कारण जो हैं पोधा माइकोर के नाम से माइकोराजा बेजड खाद आता है वह भी ले सकते हो उसकी अगर मातरा की बात करें तो दो किलो प्रती बिगा और चार किलो प्रती एकड के हिसाब से आप जो माइकोराजा बेजड खाद होते हैं वह ले सकते हो इसके साथ में आपको कोई भी फंगी नहीं मिलाना है क्योंकि माइको राजा एक फंगस होती है और सलफर या फंगी साइड अगर हम कुछ मिलाते हैं तो उससे वह बेक्टेरिया मर जाते हैं तो अगर माइको राजा बेजड आप खाद मिला रहे हो जो काला रंका में ने बताया है तो उसके साथ आपको सलफर या फंगी साइट कोई सा भी नहीं मिलाना है और फिपरोनिल की बात करें तो यह भी आपको तीन से चार किलो प्रति भीगा ले ले लेना है और उसकी मातरा लेकर आपको इनी खादों में मिला देनी है तो यह तीन चीजे आप प्रापर रूप से डाल दोगे अभी निंदाई के बाद में तो आपके यहाँ पर डीएपी की वज़े से जड़ो का विकास अच्छा होगा तना मोटा होगा कंद अच्छा बनेगा और पोटास की मातरा इसमें बारबति सोला में है तो उससे जो कंद बन रहा है वह चमकदार वजंदार और ठोज बनेगा और उसका परदा हमने बताया है या जो कोई भी कीडे की दवई हमने दो तीन बताई हैं आपको वह जो जड़ों में कीडे की समश्या होती है उससे निदान दिलाएगा तो इन सभी का मिस्रण करके आपको खेत में अच्छे से एक समान भूरकाव करना है और भूरकाव करने के बाद सबसे मे वहें वह उड़ जाता है और जो माईको राजा बताया है वह भी बेक्टिरिया होते हैं जो की धूप से काफी जादा उनको नुकसान पहुंसता है तो आप अगर यह खाट डाल रहे हो तो हाथवाद सीचाई करें और सीचाई करने के बाद में आपका खाट पूरी तरह से काम करने के लिए तेयार हो जाएगा और साथ से आठ दिन बाद ही आप जो अच्छा रिजल्ट इसमें देख सकते हो किसान सात्यों सीचाई करने के बाद में आप जो है इसमें थ्रिप्स फंगस का इस्प्रे भी कर सकते हो जिसकी जानकारी भी हमने चैनल पर डाल दी है और तम जो आगे नई नई वीडियो आने वाली है वह भी जरूर देखें और सभी को लाइक सेर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें इसके अलावा आपको हमारी फसल कैसी लग रही है आपकी कोई सवाल या सुजा हो तो वह भी जरूर कमेंट करें जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे आपके कोई सुजा होंगे तो वह भी जादा से जादा किसान बयों तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे अगर जानकारी को आपने पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें और आपको हमारी जानकारी कैसी लेगी वह भी कमेंट में जरूर बता फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत वंदे मातरम